हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है Lagging power factor क्या होता है एंड Leading power factor क्या होता है। दोस्तों ये कई बार इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में भी क्वेश्चन किया जाता है। अगर आप दोस्तों आईटीआई डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से कर रहे हैं या कर चुके हैं तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा कि क्वेश्चन यानी जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें इसका डिफरेंसेस पूछता है या आपसे डेफिनेशन पूछता है कि Lagging power factor क्या होता है या Leading power factor क्या होता है। एंड दोस्तों जब भी आप कहीं पर भी काम करने जाते हैं, कोई भी प्रोडक्शन लाइन में या कहीं पर भी कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, तो वहाँ पे भी power factor जो होता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोस्तों मैंने प्रीवियस वीडियो में power factor के बारे में बताया है एंड दोस्तों काफ़ी आपका प्यार मिला है। तो दोस्तों आप मेरे चैनल पर विजिट करके power factor एक्चुअल में होता क्या है, इसकी वैल्यू क्या होती है, ये भी आप वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक दो ही रहेगा, Lagging power factor क्या होता है एंड Leading power factor क्या होता है। काफ़ी आसान भाषा में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप ये देखते हैं Lagging power factor एक्चुअल में होता क्या है। दोस्तों जो हमारा power factor होता है वो हमेशा एसी में होता है और डीसी में नहीं होता, तो ये आपको याद रखना है। तो ये जो हमारा Lagging power factor है ये क्या है कि यदि किसी एसी सर्किट में कैपेसिटिव रिएक्टेंस इंडक्टिव रिएक्टेंस से क्या है कम हो, ये आपको डेफिनेशन लिखनी है कि यदि किसी एसी सर्किट में जो हमारा कैपेसिटिव रिएक्टेंस है वो इंडक्टिव रिएक्टेंस से कम हो तो जो हमारी करंट है वो वोल्टेज से क्या है पिछड़ जाती, अर्थात पश्चगामी हो जाती। तो ये आपको याद रखना है। लैगिंग में क्या होता है कि जो करंट है वो वोल्टेज से पिछड़ जाती है। इंटरव्यू में केवल आपको इतना ही बोलना है कि लैगिंग में क्या होता है, Lagging power factor में जो करंट होती है हमारी सर्किट की, एसी सर्किट की, वो वोल्टेज से क्या है पीछे रहती है और इसी को हम क्या कहते हैं, Lagging power factor कहते हैं। तो दोस्तों आई होप कि ये लैगिंग का जो आपका कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो चुका होगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे कि जो हमारा Leading power factor होता है ये क्या होता है। दोस्तों same to same as it is definition होती है इसकी लीडिंग में और लैगिंग में, केवल आपके समझने का थोड़ा बहुत अलग होता है। तो जैसे कि हमारा लीडिंग, लीडिंग से मतलब हो गया लीड करना। तो दोस्तों यदि किसी एसी सर्किट में कैपेसिटिव रिएक्टेंस इंडक्टिव रिएक्टेंस से अधिक हो, लीडिंग का मतलब लीड करना यानी अधिक ही होगा, तो जो हमारा कैपेसिटिव रिएक्टेंस है वो इंडक्टिव रिएक्टेंस से क्या है अधिक है यानी ज़्यादा है, तो जो हमारा करंट होगा वो वोल्टेज से क्या है हमेशा आगे रहेगा। तो आपको, और ये क्या है हमारा अग्रगामी भी बोलते हैं। तो जब भी शॉर्ट क्वेश्चन भी एमसीक्यू भी आते हैं तो उसमें Leading power factor के बारे में बताता है, तो उसमें अग्रगामी होता है या पश्चगामी होता है, ये ऑप्शन होते हैं। तो आपको सिंपल लीड का मतलब क्या होता है, अग्रगामी, आगे करना यानी लीड करना। तो इसमें क्या होता है, जो करंट होती है वो वोल्टेज से हमेशा आगे रहेगी और लैगिंग में क्या होती है, जो करंट होगी वो वोल्टेज से हमेशा पीछे रहेगी। तो ये आपको विशेष ध्यान देना है। तो दोस्तों आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका होगा एंड uh, मैं आशा करता हूं कि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी और Leading power factor and Lagging power factor आपका कॉन्सेप्ट हमेशा के लिए क्लियर हो चुका होगा। तो thank you friend for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। दोस्तों ऐसी वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड दोस्तों शेयर करना ना भूलें। Thank you friend for watching this video again.